नमस्कार आप देख रहे हैं डीबी लाइव नज़र डालते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों पर तीन देशों की यात्रा के लिए लिजबन रवाना हुए प्रधान मंत्री नरेंदर मूदी पहले चरण में कल पूर्टुगाल की राज़दानी लिजबन पहुँचेंगी पीम 25 को करेंगे अमेरिका का दौरा राश्पदी बनने के बाद ट्रूम्प और मूदी की होगी पहली मुलाकात यात्रा के आकरी पड़ाव में जाएंगे नीदर लेंट कैला उश्मान सरोवर यात्रा में चीन का आड़ंगा बिना कारण बताए नाथुला दर्रे से यात्रियों के दो जत्तों को वापस लोटाया दिल्ली में ठहरे तीसरे जत्ते के यात्रियों की बढ़ी चिंता आमाद्मी पार्ठी को उचुनावायोग से जटका लापकपद मामले में खारिच की सभी दलीले हाई कोड पहले ही रद कर चुका है केश्रिवाल के 21 संसदी ऐस चीवों की न्यूकती नोहटा में डियस्पी के हत्या मामले में प्रिशासन की कारवाई नौर्थ श्रीनगर के एस्पी सज्जाद खालीग भट का तबादला वारदात के पीछे अलगावादी नेताओं का हो सकता है हाथ बुलिस ने जेके एलफ प्रमुक यासिन मलिक को किया गिरफतार भारत रूस अंतर सरकारी आयोग की सत्रवी बैठक दोनों देशों के बीच सेन्य सहयोग बढ़ाने के मसौधे पर हस्ताक्षर अरुणजेटली और रूसी रक्षामंत्री की मौजूद्गी में हुआ करार 2000 करोड के ड्रक्स के मामले में एक्ट्रिस ममता कुलकर्णी भगोडा घोशित कोट की निर्देश के बाद घर के बाहर चिपकाया गया नोटिस कोट में हाजिर होने के लिए 30 दिनों की दी गई मोहलत बम धमाकों से दहला पाकिस्तान अब तक 62 लोगों की मौट 150 से ज्यादा खायल आतंकियों के खिलाफ सेना की जवाबी कारवाई चीन के सिजुआन प्रांट में भूस्खलन से तबाही सरकारी मीडिया के मुदाबिक भूस्खलन में करीब 100 लोगों के मलबे में दबने की आशंका रहत और बचाफ कारे जारी दिली युनिवर्सिटी में आज से एड्मीशन की प्रक्रियाश शुरू पहली कट अफ लिस्ट शारी बड़े कॉलेजों की कट अफ लिस्ट में 3 फीजदी तक की गिरावत और चैंपियन्स टॉफी फाइनल में जस्पीद बूमरा की नोग बॉल को जैपुर पुलिस ने बनाया अपने रोड सेफटी विग्यापन का आधार कहा लाइन ट्रॉस की तो हो सकती है कोई भी अप्रिय अखटना बूमरा ने विग्यापन पर जताई नारास की तो ये थी इस वक्त की बड़ी खबरे तेक तरह ये डीबी लाइफ क्योंकि यहां हैं खबरे लगातार